यूट्यूब चैनल DHEERAJ VERMA ACC में आपका स्वागत है। देखते हैं अभ्यास 1F class9th का। तो समरूप पदों को जोड़ते हुए या घटाते हुए सरल कीजिए। तो देखो सबसे पहले लिखा है सवाल दो रूट आठ पाँच रूट बत्तीस। अब देखिए दो रूट आठ, तो आठ को हम लिख सकते हैं एक प्रकार से, देखिए अच्छ-, अच्छे से समझिए, दो रूट आठ को लिख सकते हैं दो दूना चार दूनी आठ प्लस पाँच रूट बत्तीस को, बत्तीस को देखिए या तो फिर लिख दिए इस प्रकार से दो दूना चार दूनी आठ दूनी सोलह दूना बत्तीस। ठीक, आप देखिए अच्छे से समझिए। अब ये जो रूट का निशान लगा यानी वर्गमूल का निशान लगा है, तो इसमें दो का जब जोड़ा कंप्लीट हो जाता है, देखिए ये जोड़ा कंप्लीट हो गया, यहाँ पर ये जोड़े कंप्लीट हो गए, तो ये आ जाएंगे बाहर। तो इधर आ गया ये दो तो ऑलरेडी है, इसमें से दो निकल कर आया, अंदर कितना बचा, सिर्फ और सिर्फ रूट दो बचा, प्लस पाँच, पाँच ये लिखा है और इसमें देखिए ये दो आ गया एक, और इसमें से एक दो निकलेगा, ठीक, और रूट दो। अब देखिए दो दूना चार रूट दो प्लस पाँच दूनी दस, दस दूना बीस रूट दो। अब इसको जोड़ना है तो देखिए सजाती पद, देखिए समरूप पद है, चार रूट दो यानी रूट दो लिखा है, रूट दो यहाँ पर भी लिखा है, तो सामने वाली संख्या सिर्फ जुड़ जाती है। या ये तरीका हो सकता है, देखिए रूट दो अगर हम कॉमन ले लें तो इसमें बचेगा चार और इसमें बचेगा बीस, तो ये हो जाएगा बीस और चार चौबीस, तो इसको हम लिख सकते हैं चार और बीस कितना हो गया, चौबीस रूट दो, ये हमारा आंसर हो गया। अब देखते हैं इसी प्रकार से यहाँ पर सात रूट का निशान लगा है, तीन प्लस दो, अब सत्ताईस को लिख सकते हैं हम, देखिए चाहे इस प्रकार से लिखें क्योंकि वर्गमूल का निशान लगा है, या हम चाहें तो उसी प्रकार से तोड़ दें सत्ताईस के गुणनखंड तीन तिया नौ त्रुक सत्ताईस, ठीक, तो ये आ गया हमारा सात रूट तीन प्लस ये इसमें जोड़ा कंप्लीट हो गया तो ये आ गया बाहर, अंदर कितना बचा रूट तीन, तो ये आ गया सात रूट तीन प्लस दो तिया छः रूट तीन। अब हमारा समरूप बन गया सात रूट तीन यानी रूट तीन यहाँ रूट तीन यहाँ, तो ये जुड़ जाएगा सात और छः कितना हो गया तेरह रूट तीन, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर जो रूट सत्ताईस लिखा था इसको हम डायरेक्ट अगर लिखना चाहें तो देखिए दो रूट सत्ताईस तो दो रूट नौ गुणे तीन, इसका मतलब समझिए नौ का वर्गमूल निकल जाएगा वो बाहर आ जाएगा, ठीक, या इसी प्रकार से लिख दीजिए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर समझिए नौ रूट पाँच में से तीन रूट पाँच गया तो देखिए समरूप है, या ये समझ लीजिए रूट पाँच अगर हम कॉमन ले लें तो इसमें कितना बचा नौ, फिर माइनस का निशान इसमें कितना बचा तीन, तो नौ में से तीन गया छः रूट पाँच। या इस पर समझ, समझिए नौ रूट पाँच में से तीन रूट पाँच गया तो नौ में से तीन गया कितना छः रूट पाँच, जितना लिखा होता है जैसे नौ एक्स माइनस तीन एक्स लिखा है तो एक्स तो लिखेंगे ही, समरूप है तो नौ में से तीन गया छः। इसी प्रकार से रूट पाँच रूट पाँच लिखा, रूट पाँच लिखेंगे और नौ में से तीन गया कितना बचा छः। अब देखते हैं यहाँ पर समझिए रूट चौबीस, तो देखिए इसको लिख सकते हैं दो दूना चार दूनी आठ त्रुक चौबीस, ठीक, प्लस चौवन को समझिए, दो तिया छः तिया अट्ठारह तिया चौवन, छियानवे को समझिए चौदह चक छियानवे होता है, ठीक, या उनचास दूना अट्ठानवे होता है, ठीक, माइनस, देखिए ना समझ में आया तो इस प्रकार से आप गुणनखंड भी कर सकते हैं। दो से काटा, दो चक्कू आठ, दो आठ सोलह, फिर दो से काटा चौबीस, फिर दो से काटा बारह, फिर दो से काटा छः, फिर दो से काटा तीन, फिर दो से तीन से काटा एक, ठीक। इसका मतलब यह आ गया हमारा छियानवे के गुणनखंड हम कह सकते हैं दो गुणे दो दूना चार दूनी आठ दूनी सोलह दूना बत्तीस तिया छियानवे, ठीक। इसको हम लिख सकते हैं इस प्रकार से, दो दूना चार दूनी आठ दूनी सोलह दूना बत्तीस तिया छियानवे। अब देखिए इसमें से ये जोड़ा कंप्लीट हुआ, इसमें से ये वाला जोड़ा कंप्लीट है, इसमें से ये जोड़ा कंप्लीट है, ये जोड़ा कंप्लीट है, ठीक। तो इसमें से ये निकला सिर्फ दो, अंदर कितना बचा दो तिया छः, प्लस यहाँ पर समझिए तीन बाहर निकल गया, अंदर कितना बचा दो तिया छः, माइनस इसमें दो, दो गुणे दो कंप्लीट है, इसका एक, एक इसमें से अंदर कितना बचा छः, तो यह आ गया दो रूट छः तीन रूट छः माइनस दो दूना चार रूट छः। अब देखिए जोड़े ले, दो और तीन कितना होता है पाँच, पाँच रूट छः, पाँच रूट छः माइनस चार रूट छः। अब पाँच में से चार गया, देखिए रूट छः तो लिखेंगे ही, अब पाँच में से चार गया एक, तो एक नहीं लिखा जाता इसके आगे, यानी हमारा आंसर आ गया सिर्फ रूट छः, हमारा आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है दो रूट तीन तथा पाँच रूट तीन का योग, योग मतलब जोड़ना है। तो देखिए दो रूट तीन प्लस पाँच रूट तीन, इसको अगर जोड़ना है तो देखिए रूट तीन रूट तीन समरूप है, तो सिर्फ दो और पाँच कितना हो गया सात, और जो ये रूट तीन लिखा है इसको इसी प्रकार से लिख देंगे। अब यहाँ पर समझिए, ठीक, यहाँ पर लिखा है वर्गमूल का निशान लगा नहीं लगा है, घनमूल का भी नहीं लगा, यहाँ पर पाँच लिखा है, ठीक, यानी एक बटे पाँच घात है, एक बटे दो घात नहीं, एक बटे पाँच घात है। तो इसको अच्छे से समझिए, देखिए पाँच और ये रूट यानी यहाँ पर पाँच, ये देखिए यहाँ पर भी लिखा है, यहाँ पर भी लिखा है, तो अगर हम चाहें तो कॉमन भी ले सकते हैं। तो ये इसमें कितना बचा पाँच, इसमें कितना बचा दो, यानी पाँच और दो कितना हो गया सात। तो हम डायरेक्ट भी कह सकते हैं पाँच और दो के कितना सात, और जो लिखा है उसको सेम टू सेम लिख देंगे, ये हमारा आंसर आ गया। अब देखिए यहाँ पर भी समझिए, अब देखिए यहाँ पर लिखा है घनमूल का निशान लगा है, यानी एक बटे तीन घात है, और यहाँ पर एक बटे तीन घात है, लेकिन यहाँ पर दो लिखा है, यहाँ पर सोलह लिखा है, तो ये समरूप नहीं है। तो देखिए अच्छे से समझिए, तो पाँच दो, यहाँ पर घा-, घात एक बटे तीन लिखिए, इसका मतलब तीन तीन संख्याओं के जोड़े लगेंगे, यानी घनमूल है, ठीक। तो यहाँ पर समझिए सोलह को लिख सकते हैं दो दूना चार दूनी आठ दूनी सोलह। तो देखिए तीन संख्याओं के जोड़ा बन गया। अब देखिए पाँच घनमूल का निशान दो माइनस इसमें जो बाहर निकल आया, फिर घनमूल का निशान दो। अब देखिए अब हमारा समरूप बन गया। देखिए घनमूल का निशान दो, घनमूल का निशान दो, यानी ये समरूप बन गया। तो पाँच में से दो गया, कितना बचा? तीन, और जो निशान लगा है सेम टू सेम लिख देंगे। पाँच में से दो गया, तीन, और घनमूल दो, ये हमारा आंसर हो गया। अब यहाँ पर समझिए रूट पचास, तो इसको हम लिख सकते हैं दो पंचे दस पचे पचास, और फिर यहाँ पर फिर वर्गमूल का निशान लगा है, छत्तीस दूना बहत्तर होता है। देखिए या तो फिर चाहे आप छोटे छोटे गुणनखंड कर लीजिए, या देखिए छः छाक छत्तीस दूना बहत्तर। अब देखिए इसमें पाँच का जोड़ा बन गया, इसमें छः का, तो ये पाँच बाहर निकल आया, कितना बचा? दो, प्लस इसमें छः बाहर अंदर दो, छः और पाँच कितना होता है? छः और पाँच ग्यारह रूट दो, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तीन रूट दो, तो देखिए तीन रूट दो तो हम इसको इसी प्रकार से लिख देंगे, तीन घनमूल का निशान लगा है दो, यानी घनमूल दो प्लस, इसको समझिए अच्छे से, घनमूल सोलह लिखा है तो इसको हम लिख सकते हैं घनमूल का निशान, और सोलह को लिख सकते हैं दो दूना चार दूनी आठ दूनी सोलह माइनस, अब अब देखिए चौवन को देखिए घनमूल का निशान हमने लगा दिया, ये वर्गमूल का निशान लगा, यहाँ पर जब लिखते हैं तो घनमूल का निशान हो जाता है, या हम कह सकते हैं एक बटे तीन घात। अब चौवन को लिखेंगे दो तिया छः तिया अट्ठारह तिया चौवन, या हम डायरेक्ट कह सकते हैं सत्ताईस दूना चौवन, तो सत्ताईस का घनमूल तीन आएगा। अब देखिए यहाँ पर समझिए घनमूल का निशान लगा है दो प्लस घनमूल का निशान, अब देखिए यहाँ पर समझिए इसमें जोड़ा बनना है हमारा, ये जोड़ा बन गया तो ये आ गया बाहर, और फिर घनमूल का निशान, फिर अंदर दो माइनस, अब देखिए इसमें ये हमारा जोड़ा बन गया तो ये आ गया बाहर, फिर घनमूल का निशान, फिर अंदर कितना बचा दो। अब देखिए अब समरूप बन गया, घनमूल का निशान दो, घनमूल का निशान दो, घनमूल का निशान दो। अब सिर्फ संख्याओं पर ध्यान देखिए, यहाँ पर देखिए एक लिखा है, नहीं लिखा है मतलब लिखा है फिलहाल। देखिए अब ये एक और दो कितना हो गया, ये हो गया तीन, फिर घनमूल का निशान दो माइनस तीन घनमूल का निशान दो। अब तीन घनमूल का निशान दो, तीन घनमूल दो, इसमें से घट जाएगा, यानी ये चाहे तो काट सकते हैं, तो आंसर आ गया हमारा जीरो। अब इसको देखते हैं सत्ताईस दस नंबर। अब देखिए सत्ताईस को हम लिख सकते हैं तीन गुणे तीन गुणे तीन, ठीक, वर्गमूल का निशान लगा है, माइनस नौ रूट तीन। अब इसको अच्छे से समझना क्या होगा, इसको देखिए अच्छे से कितना आ जाएगा हमारा, इसको हल करते हैं। देखिए नौ बटे रूट तीन लिखा है, तो नौ को हम लिख सकते हैं तीन गुणे तीन रूट तीन लिख सकते हैं। अब देखिए रूट तीन जो बटे में है तो इसमें देखिए अच्छे से सोना तीन लिखा है, और ये जो रूट केवल तीन लिखा है तो तीन जो होता है इसको हम लिख सकते हैं रूट तीन गुणे रूट तीन। ये जो तीन लिखा है इसको लिख सकते हैं रूट तीन गुणे रूट तीन बटे रूट तीन, तो ये रूट तीन से रूट तीन गया कट, हमारा कितना आ गया तीन रूट तीन, कितना आ गया तीन रूट तीन। ठीक, फिर देखिए अच्छे से समझिए, माइनस का निशान लगाया। अब देखिए यहाँ पर कितना घात लिखा है, घात एक बटे चार लिखा है, तो अच्छे से समझिए एक बटे नौ लिखा है, तो इसको हम लिख सकते हैं एक बटे तीन गुणे एक बटे तीन। लेकिन अब जब हमारा घात एक बटे चार लिखा है तो इसका मतलब जब हमारी संख्याएं चार होंगी तब हमारा जोड़ा बनेगा। तो इसके लिए हम देखिए क्या करेंगे, एक बटे तीन को लिख सकते हैं एक बटे रूट तीन, एक बटे रूट तीन, दो बार। ठीक, फिर ये जो एक बटे तीन है इसको भी हम उसी प्रकार से लिख देंगे एक बटे रूट तीन, एक बटे रूट तीन। ठीक, अच्छे से समझ गए। अब हमारा कितना आ जाएगा, ठीक, तो हम इसको डायरेक्ट हल कर दें। ठीक, तो डायरेक्ट जब हल करेंगे तो देखिए अब हमारा चार संख्याओं का जोड़ा कंप्लीट हो गया, यानी ये आ गया हमारा एक बटे रूट तीन बाहर निकल के आया। ठीक, और निशान हमारा गायब हो गया। जैसे गायब कब हो जाता है, जैसे मान लो चार लिखा है तो इसको लिखेंगे दो गुणे दो। अब ये जोड़ा हमारा कंप्लीट है तो ये आ गया बाहर। अब अंदर तो कुछ बचा नहीं, या हम कह देंगे एक, तो एक का तो कोई वर्गमूल है नहीं, यानी सिर्फ, ठीक। अब ये इसका मतलब ये जोड़ा कंप्लीट है, अंदर कुछ नहीं बचा, तो हमारा आ गया एक माइनस माइनस का एक बटे रूट तीन। ठीक, अब देखिए इसको समझिए, छः छः लिखा है यानी एक बटे छः घात कहेंगे, एक बटे सत्ताईस लिखा है तो इसको उसी प्रकार से लिखेंगे एक बटे तीन, एक बटे तीन, एक बटे तीन, यहाँ पर छः लिखा है। अब उसी प्रकार से जैसे यहाँ पर घात छः लिखा है यानी छः बार होना चाहिए, तो इसको हम लिख सकते हैं छः घनमूल एक बटे तीन अंडर रूट एक बटे अंडर रूट तीन, ये हो गया इसका सिर्फ। ठीक, इसी प्रकार से इसमें कितने हो जाएंगे, छः हो जाएंगे। ठीक, अब जोड़ा देखिए छः चाहिए हमको तो छः हमारे जोड़ा आ गया। यहाँ पर जितनी संख्या लिखी होती है उतने के जोड़ा बनता है, तो हमारा आ गया प्लस का एक बटे रूट तीन। ठीक, अब देखिए इसको हम जब लिखेंगे तो इसमें जोड़ा कंप्लीट है, वर्गमूल का निशान लगा तो एक आ गया बाहर, तीन रूट तीन माइनस तीन रूट तीन माइनस एक बटे रूट तीन प्लस का एक बटे रूट तीन, ये से प्लस से माइनस कट गया और तीन रूट तीन प्लस और माइनस का, यानी आंसर कितना आ गया हमारा, जीरो आ गया।
तीन रूट का निशान लगा है एक सौ सैंतालीस। तो देखिए अच्छे से समझिए, तीन, अब एक सौ सैंतालीस देखिए देखिए पचास तिया कितना होता है? डेढ़ सौ, इसमें तीन कम है, यानी उनचास तिया डेढ़ सौ, कितना होता है? उनचास तिया डेढ़ सौ। तो इसको हम तोड़ सकते हैं, उनचास को ले सकते हैं, सात सत्ते उनचास तिया डेढ़ सौ, ठीक। फिर देखिए अच्छे से, माइनस का सात बटे तीन, अंडर रूट का निशान लगा है एक बटे तीन प्लस सात, अंडर रूट का निशान लगा है एक बटे तीन, ठीक, सात और फिर अंडर रूट का निशान लगा है एक बटे तीन। अब देखिए यहाँ पर समझिए, ये देखिए बाहर आ गया हमारा, कितना आ गया? सात, तो ये हो गया सात रुक इक्कीस, इक्कीस रूट तीन माइनस सात बटे तीन, और इसको हम लिख सकते हैं एक बटे अंडर रूट तीन, ठीक, क्योंकि एक समझ गए, वर्गमूल का निशान एक पर भी लगाएंगे रूट तीन पर भी, तो एक हमारा आज़ाद हो जाएगा रूट तीन ऐसे, प्लस सात, इसको देखिए अच्छे से समझिए, वही एक बटे रूट तीन। अब देखिए हर बराबर करने के लिए या तो फिर हम पूर्ण संख्या ले लें, पूर्ण संख्या समझिए कैसे। अब देखिए यहाँ पर रूट तीन लिखा है, यहाँ पर रूट तीन लिखा है, यहाँ पर तीन भी लिखा है, तो हम ऊपर नीचे देखिए यहाँ पर तीन रूट तीन लिखा है तो और यहाँ पर कितना लिखा है। अब हम डायरेक्ट अगर देखिए इसमें इसमें कितनी से गुणा करना करने जा रहे हैं, इक्कीस रूट तीन में तीन रूट तीन की गुणा किया, माइनस सात, इसके नीचे तो तीन रूट तीन लिखा ही है, प्लस इसके नीचे रूट तीन लिखा है, इसमें किस किस संख्या से गुणा करेंगे, तीन से, तो सात रूट इक्कीस बटे में कितना आ गया, तीन रूट तीन। अच्छे से समझ, तीन रूट तीन यहाँ पर है, यहाँ पर रूट तीन लिखा है, तो इसमें किस संख्या से गुणा करेंगे, तीन से, तो ये हो गया सात रूट इक्कीस। इसमें तो ऑलरेडी लिखा है, इसमें कुछ नहीं लिखा, इसके बटे में एक है, तो इसमें तीन रूट तीन से गुणा किया। अब देखिए इक्कीस और तिया कितना होता है, तिरसठ, और ये रूट तीन रूट तीन की गुणा होगी तीन, तो तीन तिया नौ और तीन तिया नौ, तिरसठ की तीन से तीन तिया नौ और तीन छाक अट्ठारह, यानी एक सौ नवासी आ गया। कितना आ गया, एक सौ नवासी माइनस सात प्लस इक्कीस बटे तीन रूट तीन। अब देखिए अच्छे से समझिए, अब इसको इसको जोड़ दें तो एक सौ नवासी में एक जोड़ा एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे में बीस जोड़ा यानी दो सौ दस, और दो सौ दस में से सात गया तो कितना बचा, दो सौ तीन बचा। दो सौ तीन, देखिए दो सौ तीन बचा, दो सौ तीन बटे तीन रूट तीन। अब देखिए यहाँ पर रूट हटाने के लिए ऊपर नीचे फिर रूट तीन से गुणा कर दें तो ये आ जाएगा दो सौ तीन रूट तीन बटे में आ गया, देखिए रूट तीन रूट तीन की गुणा होगी तीन आ जाएगा, और फिर तीन की तीन से गुणा होगी यानी हमारा आ गया नौ। अब देखिए नौ से अगर काट रहे हैं तो कट रहा है, नहीं कट रहा है, यानी इस पर हम आंसर छोड़ देंगे। अब देखते हैं इसको देखते हैं, पाँच रूट तीन प्लस दो रूट सत्ताईस लिखा है तो सत्ताईस को हम क्या लिख सकते हैं? देखिए अच्छे से, दो तीन तिया नौ त्रुक सत्ताईस माइनस एक बटे रूट तीन, तो ये आ गया हमारा पाँच रूट तीन प्लस इसमें तीन बाहर निकल के आएगा तो तीन दूनी छः, अंदर कितना बचा? रूट तीन बच गया, माइनस का एक बटे रूट तीन। अब देखिए जब हर बराबर करेंगे तो इसके नीचे रूट तीन लिखा है, तो इसमें किस संख्या से गुणा करेंगे? एक जब लिखेंगे तो ऊपर नीचे रूट तीन से गुणा होगी, तो इसमें जब गुणा हो, होगी तो हो जाएगा रूट तीन रूट तीन की गुणा होगा तीन आ गया, पाँच तिया पंद्रह प्लस रूट तीन रूट तीन की गुणा हुई यानी तीन और तीन छः अट्ठारह माइनस एक, इसमें तो गुणा होगी नहीं, बटे कितना? रूट तीन। अब देखिए यहाँ पर समझिए पंद्रह अट्ठारह कितना होता है? तैंतीस, तैंतीस में से एक गया बत्तीस बटे रूट तीन। अब बटे में ये रूट की संख्या नहीं लिखी जाती है इसलिए इसका परिमेयकरण करेंगे, रूट तीन और रूट तीन की गुणा करेंगे तो ऊपर आ गया बत्तीस रूट तीन और नीचे आ गया रूट तीन रूट तीन की गुणा यानी प्योर तीन आ गया। ये हमारा आंसर हो जाएगा। मुझे चार घनमूल का निशान लगा है चालीस, यानी एक बटे तीन घात कह सकते हैं हमें, चार एक बटे तीन घात चालीस। अब चालीस को लिख सकते हैं आठ पंचे चालीस माइनस चार घनमूल का निशान कह लीजिए एक बटे तीन घात होती है बत तीन सौ बीस। अब देखिए बत्तीस दहाम होता है तीन सौ बीस, तो इसको हम लिख सकते हैं चौंसठ पंचे तीन सौ बीस प्लस तीन घनमूल का निशान और छः सौ पच्चीस को लिख सकते हैं एक सौ पच्चीस पंचे होता है छः सौ पच्चीस। अब देखिए यहाँ पर समझिए घनमूल का निशान लगा है, इसका मतलब हमको वर्ग घनमूल निकालना है। तो आठ जो इसको लिखा है इसको हम लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे दो, यानी इसका जोड़ा कंप्लीट और आ गया बाहर, यानी आठ का कितना आया दो। ठीक, तो अच्छे से समझिए जब आठ का बाहर आ गया दो, ठीक, तो ये हो, ये चलो एक बार लिख लेते हैं, तीन आठ को लिख देंगे दो गुणे दो गुणे दो और गुणे पाँच माइनस चार घनमूल का निशान चौंसठ को इसी प्रकार से चार गुणे चार गुणे चार, चाहे तो इसको हम दो गुणे दो गुणे दो गुणे तोड़े लेकिन बहुत बड़ा हो जाएगा वो, गुणे पाँच प्लस तीन घनमूल का निशान 125 को लिख सकते हैं पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और पंचे छः सौ पच्चीस। अब देखिए इसका जोड़ा ये कंप्लीट दो, ये दो आ गया बाहर, यानी कितना हो गया चार दूनी आठ घनमूल का निशान पाँच माइनस यहाँ पर समझिए ये चार आ गया बाहर, चार चक्कू सोलह घनमूल का निशान पाँच प्लस यहाँ पर समझिए पाँच बाहर आ गया, पाँच तिया पंद्रह घनमूल का निशान पाँच। अब देखिए प्लस वाली संख्या है सबसे पहले जोड़ लें तो पंद्रह यहाँ पर है, आठ यहाँ है, तो पंद्रह आठ कितना हो गया तेईस घनमूल का निशान पाँच माइनस सोलह घनमूल का निशान पाँच। ठीक, अब देखिए तेईस में से सोलह गया यानी कितना बचा सात, सोलह सात तेईस होता है, यानी सात बचा और घनमूल का निशान और ये पाँच, ये हमारा आंसर हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पर देखें, साठ लिखा है घनमूल एक बटे छः, यानी वर्गमूल का निशान लगा है, तो इसको अगर हम चाहें तो इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, ठीक, सिर्फ नीचे लगाकर, ठीक, क्यों? क्योंकि एक का वर्गमूल एक आ गया और रूट छः का इस प्रकार से प्लस इसको लिख देखिए लिखेंगे तीन, वर्गमूल का निशान लगा है, यानी हम लिख सकते हैं तीन तिया नौ त्रुक सत्ताईस दूना चौवन, फिर माइनस बारह। अब देखिए इसको लिख सकते हैं हम एक बटे दो, एक बटे दो, एक बटे छः, आप समझना अच्छे से, एक एक कम एक, दो दूना चार छः चौबीस। अब देखिए यहाँ पर यह आ गया हमारा साठ बटे रूट छः प्लस, इसको समझिए, इसमें जो देखिए वर्गमूल का निशान था, ये हमारा जोड़ा कंप्लीट है, तो वो आ गया बाहर, तो ये इसमें से तीन आया, तीन तिया नौ, रूट में कितना बचा छः माइनस, अब देखिए यहाँ पर समझिए, ये जो ये जोड़ा कंप्लीट है, एक बटे दो यानी बारह, एक बटे दो आ गया हमारा बाहर, अंदर कितना बचा एक बटे रूट छः। अब देखिए साठ बटे रूट छः प्लस नौ रूट छः माइनस ये दो से दो गया कट, यानी छः आ गया, और एक बटे रूट छः इसको हम लिख सकते हैं एक बटे रूट छः, ठीक। अब देखिए रूट छः यहाँ पर लिखा है, रूट छः यहाँ पर लिखा है, हर अगर बराबर करें तो इसमें सिर्फ गुणा हो जाएगी रूट छः से, तो साठ प्लस रूट छः से जब हम गुणा करेंगे तो रूट छः की रूट छः से गुणा करेंगे छः, और उसको जब नौ से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा चौवन माइनस छः बटे कितना रूट छः। अब देखिए चौवन में से छः गया या साठ में से छः गया, कितना बचा चौवन, और चौवन और चौवन को जब जोड़ेंगे तो ये आ गया एक सौ आठ बटे रूट छः। अब देखिए रूट में हमने बताया संख्या नीचे नहीं लिखी जाती, इसलिए रूट छः से ऊपर नीचे अगर हम गुणा कर दें तो यह आ जाएगा एक सौ आठ रूट छः बटे छः। अब देखिए संख्या कट रही कि नहीं, छः से अगर काटें छः एक कम छः, छः अठे अड़तालीस, यानी कट रही हमारी, छः एक कम छः बचा चार, अड़तालीस हो गया, छः अट्ठे अड़तालीस रूट छः, यानी अट्ठारह रूट छः हमारा आंसर हो जाएगा। पहला है पॉइंट दो की घात दो बटे पाँच इंटू दो की घात एक बटे पाँच। तो देखिए यदि आधार समान होता है तो गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, आधार हमारा समान है तो घातें क्या कर देंगे, जोड़ देंगे दो बटे पाँच और एक बटे पाँच। तो देखिए दो हर हमारा बराबर है तो दो और एक कितना हो गया तीन बटे पाँच, हमारा आंसर आ गया दो की घात तीन बटे पाँच। अब यहाँ पर समझिए एक बटे तीन की घात पाँच को चार बार, यानी घात कितनी चार, तो इसको हम एक, एक प्रकार से अगर लिखना चाहें तो एक बटे तीन की घात पाँच, एक बटे तीन की घात पाँच, एक बटे तीन की घात पाँच और एक बटे तीन की घात पाँच, ठीक। तो यह हो गया, ऊपर आ गया एक एक कम एक, नीचे आ गया तीन की घात बीस, एक तीन की घात बीस। तो इसको हम लिख सकते हैं एक बटे तीन की घात बीस, क्योंकि ऊपर एक लिखा है, ऐसे मान लेते हैं तो बीस ही के ऊपर, लेकिन एक को ऊपर भी अगर घात लगा दे तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि एक बटे तीन, एक बटे तीन, एक बटे तीन, तो ऊपर आ जाएगा एक, नीचे आएगा तीन बटे बीस, यानी एक बटे तीन की घात बीस। Exercise one F the end. अगर वीडियो कहीं पर भी अच्छा लग जाए तो लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।